हाय गाइस, शुरू करते हैं आज की रेसिपी कुछ चुस्ती और फुर्ती के साथ।
दोस्तों, बारिश का मौसम हो और कुछ हल्का फुल्का नाश्ता चटपटा खाने को शाम के समय हमारा मन करता है तो बनाते हैं चटपटा शाम का नाश्ता। ये मैंने ब्रेड ले लिए हैं और कुछ चीज़ स्लाइसेस ले लिए हैं। छोटी या बड़े साइज़ की ब्रेड आप कोई भी ले सकते हैं। और यहाँ मैंने दो ब्रेड लेकर एक में ये पिघला हुआ बटर लगा रही हूँ। अच्छी तरह से ब्रेड स्लाइस में हम बटर को लगाएँगे और बटर लगाने के बाद हम दूसरी ब्रेड स्लाइस उसके ऊपर रख देंगे। फिर हम चीज़ स्लाइस को सावधानी पूर्वक निकाल कर इसे हम ब्रेड स्लाइस में लगा देंगे। अब चीज़ स्लाइस के ऊपर हम कटे हुए, जो कि बारीक काटे हुए थे मैंने, अनियन और गार्लिक, ये हम स्प्रेड कर देंगे अच्छी तरह से। और हल्की इसमें आप काली मिर्च भी डाल सकते हैं और हरी मिर्च भी आप काट के डाल सकते हैं। देखिए मैंने यहाँ चॉप्ड हरी मिर्च और लाल मिर्च काटी हुई है और इसको भी मैंने इस ब्रेड में स्प्रेड कर दिया है। दोस्तों, चीज़ में पहले से ही नमक होता है और इसलिए मैंने इसमें नमक नहीं मिलाया है। गैस की लो फ्लेम पर मैंने तवा गरम किया है। अब हम इसमें चीज़ सैंडविच रख देंगे, ऊपर से ढक्कन लगा देंगे और ढक्कन की भाप से ही दो मिनट में हमारा जो ये चीज़ है वो मेल्ट हो जाएगा। इसी तरह से हम दूसरा सैंडविच रख देंगे और उसे फिर हम ढक्कन की भाप में पकाएंगे और दो मिनट में ये भी तैयार हो जाएगा। इसी तरह से हम सभी चीज़ सैंडविच तैयार कर लेंगे। गरम तवे पर मैंने लास्ट में तीनों सैंडविच रख दिए हैं। इसमें चीज़ अच्छी तरह से मेल्ट हो गया है। दोस्तों, हमारा चीज़ सैंडविच बनकर तैयार है। देखिए कितने सुंदर से चीज़ सैंडविच बने हुए हैं। दोस्तों, हम्बल रिक्वेस्ट है, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए। इसी तरह दोस्तों, आप भी अपने बच्चों के लिए चीज़ सैंडविच ज़रूर ट्राई कीजिए और अपने बच्चों को खुश रखिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।